नमस्कार साथियों, आपका हमारा channel education point P K for you पे स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको हम एक महत्वपूर्ण बात बता देते हैं। इस वीडियो में जो भी कंटेंट रखा गया है वो मुंगेर के महान गुरुजी Anjani Shukla sir coaching centre से लिया गया है। तो आप कहीं भी रहते हो, चाहे मुंगेर में या मुंगेर से बाहर, या आप इस कोचिंग में आकर पढ़ने में असमर्थ हैं, तो आप इस वीडियो को देखकर आप घर बैठे इंग्लिश का अच्छा तैयारी कर सकते हैं। तो ये सभी वैसे सवाल हैं जो एग्ज़ाम में हूबहू लड़ जाते हैं। तो हम उन गुरुजी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे जो ऐसा कंटेंट बनाते हैं। तो आइए चलते हैं पहले सवाल की ओर। तो पहला सवाल में आप देखेंगे कॉमन एरर में, इसमें बोला गया है I was not at the last meeting and neither was you. तो आपको दो सेकंड का वक्त दिया जाता है, आप इसमें ढूंढेंगे एरर कहाँ है। चलिए, अगर आप ढूंढ लिए हैं एरर तो अच्छी बात है, नहीं तो आप यहाँ ध्यान दीजिए। यहाँ देखिए I was लिखा है, यहाँ पे सही है। Not at the last meeting यहाँ तक भी सही है। नाइदर वाज you, यहाँ देखिए यू है और यू के साथ हम जानते हैं वेयर लगता है, तो यहाँ चूँकि इन्वर्सन हुआ इसलिए इसको वाज को जो है यू के पहले रखा गया है, तो यू के अनुसार से हमारा जो हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा वेयर होगा। तो यहाँ हमारा जो एरर वर्ड है वाज है, तो वाज को जो हटाकर हमको क्या लिखना होगा, वेयर लिखना होगा। नेक्स्ट सवाल में बोला गया है the three individuals are so different that their tastes vary from one another. तो इसमें आप देखेंगे यहाँ आपका थ्री दिया गया है और थ्री के साथ यहाँ प्लुरल नाउन दिया गया है, यहाँ तक तो सही है। प्लुरल नाउन के साथ आर का प्रयोग होता है, यहाँ देखिए आर भी दिया गया है, ये भी आपका सही है। सो डिफरेंट that, that के बाद आप देखेंगे देयर है, देयर जो कि प्लुरल नाउन के लिए देयर ही आएगा प्लुरल फॉर्म में, ये भी सही है। यहाँ देखिए टेस्ट, ये भी प्लुरल है। फ्रॉम वन अनदर, यहाँ आप देखेंगे वन अनदर पे ध्यान देंगे तो वन अनदर का प्रयोग दो से ज़्यादा के लिए होता है। यहाँ देखेंगे आपका थ्री था इंडिविजुअल्स, तो दो से ज़्यादा के लिए प्रयोग होता है, तो यहाँ पे जो है वन अनदर भी सही है। इस अनुसार से ये मेरा पूरा सेंटेंस सही है, एनी लिख दिया अर्थात नो एरर। यदि वन अनदर के जगह ईच अदर लिखा होता तो गलत हो जाता है, क्योंकि ईच अदर जो है दो सब्जेक्ट के लिए होता है, मतलब दो व्यक्तियों में तुलना के लिए होता है। तो इस सेंटेंस में आप देखेंगे कि कोई भी एरर नहीं मिला। तो आप मेरे वीडियो के साथ जुड़े रहें, आपको प्रत्येक दिन के क्लास का पूरा टोटल वीडियो मिलता रहेगा और आप अपने घर बैठे तैयारी अच्छी तरह से कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। तीसरा सवाल है, ही रिमेंबर। यहाँ थोड़ा देखिए क्वेश्चन में जो है मिस्टेक है, यहाँ पे ही रिमेंबर के जगह जो है ही रिमेंबर्ड होगा। उसके बाद आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे और इसमें एरर ढूंढेंगे। यहाँ सवाल आपका है, he remembered that his visa will be expired in a month. देखिए यहाँ जो है पास्ट टेंस में है, ठीक है। वैसे तो आप ढूंढेंगे तो यहाँ पे पास्ट टेंस होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ पास्ट देना गलत हो जाएगा क्योंकि उसका वीज़ा जो है एक महीने के अंदर एक्सपायर हो जाएगा। और यहाँ देखिए आपका पैसिव वॉइस बनाया गया है, will be expired, क्या उसका वीज़ा जो एक्सपायर कर दिया जाएगा, जो कि गलत सेंटेंस है। ये वीज़ा कार्ड जो है ऑटोमेटिक एक्सपायर होता है, ना कि कर दिया जाता है। तो यहाँ जो है will expire in a month, यहाँ ये टर्म सही होगा। तो यहाँ जो है will be expired के जगह क्या हो जाएगा, will expire, will expire in a month होगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इस सवाल में आप देखेंगे, when I shall see him I shall tell him. तो इस सेंटेंस में आप खुद से एरर ढूंढिए, बहुत आसान सवाल है। यहाँ देखिए आपका दो सेंटेंस है, आई शैल सी हिम, दूसरा सेंटेंस है आई शैल टेल हिम, जब मैं उसे मिलूँगा तो मैं उसे कहूँगा या बताऊँगा। यहाँ देखिए एक सेंटेंस जो है व्हेन से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ जो व्हेन से जुड़ा हुआ है ये आपका कंडीशनल सेंटेंस है, ठीक है, और ये आपका फ्री सेंटेंस है। तो यहाँ जो कंडीशनल है उसमें शैल या विल का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। और दूसरी बात है कि जब दो सेंटेंस फ्यूचर टेंस में हो तो एक सेंटेंस में जो है आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट का प्रयोग होता है। तो जो कंडीशनल सेंटेंस है उसमें आप प्रेजेंट इंडिफिनिट का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे शैल वर्ड गलत है, तो when I see him I shall tell him सही होगा। तो यहाँ पे शैल जो है गलत हो जाएगा, यहाँ पे शैल नहीं होगा। तो उम्मीद है कि आप ये सेंटेंस समझ गए होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर।
अगला सवाल में पूछा गया है, in any case no disciplinary action are required to be taken. देखिए जब आप इसमें ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इन एनी केस यहाँ तक तो सही है, नो डिसिप्लिन, यहाँ देखिए डिसिप्लिनरी जो है आपका सिंगुलर फॉर्म में है, एक्शन में यहाँ देखिए सिंगुलर फॉर्म में है, लेकिन यहाँ आर देखिए प्लुरल फॉर्म में दिया है। तो जब इधर सिंगुलर है तो यहाँ भी सिंगुलर होगा, तो इज हो जाएगा आर के जगह पे। तो यहाँ पे जो आपका एरर मिल गया आर एरर है, तो यहाँ पे इज होगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। छठे नंबर सवाल में आप देखिए बोला गया Mister Rama Devi has two elephants, ten horses and as much as fifty cars. आपको दो सेकंड का वक्त दिया जाता है, आप इसमें एरर ढूंढिए। Now time start, one two over. चलिए देखिए यहाँ पे जो है टू एलिफेंट्स हैं जो कि काउंटेबल नाउन है, टेन हॉर्सेस है जो कि काउंटेबल है। अब देखिए एज मच एज ये क्या है, अनकाउंटेबल में प्रयोग होता है मच, तो यहाँ पे मच आपका क्या है गलत हो जाएगा। यहाँ मच की जगह पे क्या हो जाएगा आपका मेनी होगा। तो यहाँ पे एरर पार्ट क्या हो गया, मच हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। सातवें नंबर सवाल में एरर आप ढूंढिए। On receiving the marksheet, marksheet मिलने पर फ्रॉम द यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी से मार्कशीट मिलने पर क्या अनुभव करता हूँ मैं, आई रियलाइज्ड, क्या अनुभव है, that I got only passing marks. यहाँ देखिए पासिंग मार्क्स नहीं होता है, पास मार्क्स होता है कि इंग्लिश में हमको सिर्फ जो है पास मार्क्स मिला है, पासिंग मार्क्स नहीं मिला है। यहाँ पे वर्ड जो पासिंग लिखा है यहाँ पे ये गलत है, तो पासिंग के स्थान पे क्या हो जाएगा आपका पास मार्क्स। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। आठ नंबर में इसमें पूछा गया when she knocked the door I said to her come in. जब उसने दरवाज़ा खटखटाया मैंने कहा अंदर आ जाओ। तो यहाँ पर देखिए नॉक्ड क्या है, वर्ब है, और नॉक्ड जो है प्रीपोजिशन अपने मन से एट लेता है, तो नॉक्ड का प्रीपोजिशन क्या हो जाएगा एट। यहाँ पे नॉक्ड के बाद क्या हो जाएगा at, knocked at the door. अब चलते हैं नेक्स्ट सवाल नाइन नंबर की ओर।
इसमें बोला गया है he said that he will meet me at the restaurant. ठीक है, तो इस सेंटेंस में आप एरर खुद से ढूंढिए, अगर आप पहचान लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इस पर ध्यान देते हैं। चलिए, तो इसमें आप देखेंगे he said that he will meet. अब देखिए यहाँ दैट है और ये हमारा नरेशन का सेंटेंस है। जब कंजंक्शन से जुड़ा होता है तो उसके पहले यदि हम देखते हैं पास्ट टेंस में होता है, यहाँ देखिए सेड क्या है पास्ट टेंस में, तो ये दैट के बाद वाला भी सेंटेंस जो है पास्ट में होगा। तो यहाँ देखिए विल का जो है पास्ट करेंगे तो वुड होगा, तो यहाँ पे विल गलत है, तो विल गलत है तो यहाँ पे वुड होगा, तो विल के जगह पे क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में आप देखेंगे बोला गया my mother hanged my clothes. यहाँ देखिए अब तो इसमें ढूंढ लिए होंगे एरर कहाँ है, वैसे आप देख लीजिए। हैंग्ड का अर्थ होता है फांसी देना, ठीक है, जबकि इसका भी वन देखेंगे हैंग होता है। हैंग का अर्थ होता है लटकाना या फांसी देना, लेकिन इसका जब भी टू जानेंगे तो इसमें डिफरेंस डिफरेंट होता है। तो हैंग, हैंग्ड, हैंग्ड, जब हैंग्ड बोल देंगे तो इसका अर्थ हो जाएगा फांसी देना, मतलब हैंग का भी टू है हैंग्ड। और जब लटकाने का अर्थ में बोलेंगे भी टू तो हंग, हंग होगा, भी टू हंग होगा, भी थ्री भी हंग होगा। तो यहाँ हमारा हैंग्ड के जगह जो है हंग हो जाएगा, ठीक है। लटकाने के अर्थ में भी टू हंग होता है, भी थ्री भी हंग होता है, फांसी देने के अर्थ में हैंग्ड होता है। चलिए ये कॉमन एरर का दस सेंटेंस समाप्त हो चुका। अब चलते हैं नेक्स्ट। ये जो पूरा वीडियो है ये एक दिन के क्लास का पूरा वीडियो है। इसमें जो है पांच साइनोनिम्स और पांच एंटोनिम्स भी पढ़ाया जाता है, जो कि इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। उसके लिए हम अब सेपरेट वीडियो बना देंगे। चलते हैं अब आगे देखेंगे फ्रेज है। फ्रेज में पहला फ्रेज बोला गया है टू हैव ब्लू ब्लड्स। इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है एक शानदार फैमिली से बिलोंग करना, belong to a royal family. Next, सेकंड है हिडन एजेंडा, इसका अर्थ होता है सेक्रेट अर्थात गुप्त। थर्ड नंबर है द लायन शेयर, इसका अर्थ है ए मेजर शेयर मतलब बहुत बड़ा हिस्सा। Next beaten black and blue, इसका अर्थ होता है बुरी तरह से मार खाया हुआ, मतलब बहुत ज़्यादा पीट देना। तो ब्लैक एंड ब्लू आप समझ गए। अब चलते हैं नेक्स्ट पाँचवें नंबर पर। पांचवा नंबर बोला गया to pull wool over someone's eyes, इसका अर्थ होता है धोखा देना, डिसीव। अब देखिए ओ डब्ल्यू एस आ गया है, अर्थात वन वर्ड, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द। तो इसमें पहला क्वेश्चन है something which is not in harmony, मतलब कुछ ऐसा चीज़ जो कि असंगत हो अर्थात संगत के रूप में ना हो। तो इसको हिंदी में कहते हैं कैको, सॉरी हिंदी में कहते हैं असंगत या कोलाहल, अंग्रेजी में कहते हैं cacophonous. Next list of books, किताबों की सूची क्या कहते हैं, कैटलॉग। थर्ड नंबर है मैन विथ, इसमें देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है सेंटेंस में, यहाँ मैन विथ के बाद ओमेन आएगा, ठीक है। Man with women commonly habits and manner, मतलब मनुष्य जो औरत के आदतों से संबंधित हो, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, इफेमिनेट, नारी के जैसा काम करने वाला या उसकी हरकतों की तरह काम करता हो या उसके जैसा आदत हो, तो उसको कहेंगे effeminate. Next someone unusual और a strange having peculiar notion. Notion का अर्थ होता है हाव भाव, कुछ इंडिकेट करना, चाल चलन कह सकते हैं कि मतलब स्ट्रेंज हैविंग पिकुलियर मतलब अजीब तरह का हरकत करने वाला, वो क्या कहते हैं, हिमजिकल। हिमजिकल का अर्थ होता है सन की, पागलपन, जैसे तैसे कुछ भी काम करना। चलिए अब पांचवा नंबर में देखते हैं study of words and the way words develop, मतलब शब्दों का अध्ययन करना या शब्दों के विकास के बारे में जानना, इसको क्या कहते हैं, फिलोलॉजी, शब्दों की उत्पत्ति का अध्ययन। अब देखिए जब क्लास आखिरी होता था तो आखिरी के दस मिनट में जो है मीनिंग लिखाया जाता था, तो इसमें वैसा मीनिंग लिखाया जाता था जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता था, जो कि हमारा साइनोनिम्स, एंटोनिम्स और डब्ल्यू एस एवं अन्य तरह के मीनिंग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता था। तो चलते हैं इस मीनिंग के बारे में पढ़ते हैं। तो पहला मीनिंग है रेलिस। रेलिस का अर्थ होता है आनंद लेना।
नेक्स्ट है रिडंडेंट, फालतू, जिसका अर्थ होता है फालतू। नेक्स्ट प्यूट्रिड, प्यूट्रिड का अर्थ होता है सड़ा गला। नेक्स्ट बेनिडिक्शन, बेनिडिक्शन का अर्थ होता है आशीर्वाद। नेक्स्ट वोएज, वोएज का अर्थ होता है समुद्री यात्रा। दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप इस मीनिंग को ज़रूर कॉपी में लिखकर नोट डाउन करें, क्योंकि जब अगला सेट आएगा तो हो सकता है इस मीनिंग से भी कुछ सेंटेंस रहेगा, तो वहाँ पे आपको खुद से समझना होगा कि इसका क्या अर्थ है। चलिए वोएज के बाद देख लेते हैं वेंडालिज्म है। वेंडालिज्म होता है तोड़फोड़। नेक्स्ट प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल का अर्थ होता है राजनयिक शिष्टाचार। नेक्स्ट इमर्ज, इमर्ज का अर्थ होता है उभर कर आना या फिर प्रकट होना, ठीक है। नेक्स्ट इमेसिएट, इमेसिएट का अर्थ होता है दुबलाना, पतला होना, कमजोर होना। नेक्स्ट इमोलेशन, इमोलेशन का अर्थ होता है आत्मदाह। ये एक दिन का क्लास में जितना पढ़ाया गया था उतना वीडियो को मैंने अपलोड कर दिया है। उम्मीद है आप पूरे क्लास को एक दिन के वीडियो में ज़रूर आप देखें। अब हम आपके पास आएंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। वैसे आप यदि इंग्लिश शुरू से सीखना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाएं, वहां आपको बेसिक से इंग्लिश बताया जाएगा, जहां से आप अपना स्टार्टिंग शुरुआत से कर सकते हैं। अब आपसे अलविदा लेते हैं। नमस्कार, जय हिंद।